यूपी विदानसबस सत्र को लेकर अधिसूचना जारी हो गई है जिसके मताबिक पांच दिसमबर से यूपी विदानसबा का शीतकालिन सत्र शुरू होगा पांस दिसम्बर को सुभह ग्यारा बजे से विदानसभा का शीत कालिन सत्र शुरू होगा तो आपको बता दें पांस दिसम्बर से यूपी विदानसभा का शीत कालिन सत्र जो है वो शुरू होने वाला है जिसके अधिसूचना फिलाल जारी कर दी गई है और काफी एहम सत्र भी इसे देखा जा सकता है क्योंकि योगी आदितनात जिस मूड में दिखाई दे रहे हैं एक आर्थिक द्रश्टी से राज्य को आगे ले जाना है और साथ ही पूरी मुस्तैद्गी से वो राज्य के अंदर जो व्यवस्थाएं हैं उसको करने में मुख्यमंत्री योगी आदितनात लगे हैं और काफी एहम यह सत्र हो सकता है शीतकालीन सत्र यूपी के अंदर पांस दिसंबर से शुरू होने वाला है विदान सभा का और इस खबर पर अधिक जानकाली के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं उत्रप्रदेश के स्टेट हैड अमरीश सिंग अमरीश उत्रप्रदेश विदान सभा का पांस दिसंबर को शीतकालीन सत्र शुरू होने वाला है ऐसे में किस तरह से खास रहने वाला है यह सत्र और क तो आपको पता दे कि 5 दिसंबर को यूपी विदान सभा का शीतकालीन सत्र शुरू होगा काफी एहम सत्र है काफी बहुत कुछ विशेश सौगाते जो है सत्र के माध्यम से जनता को मिल सकती है और काफी एहम रहने वाला है यह सत्र जिसको लेकर अधिसूचना जारी कर दी गई है और इस खबर पर हमार साथ जुड़े हुए है हमारे सहयोगी उतरप्रदेश के स्टेट हैड अमरीश सिंग अमरीश पांच दिसंबर से विदान सभा सत्र शीतकालीन सत्र शुरू होने वाला है ऐसे में किस तरह से यह एहम सत्र देखा जा सकता है क्या कुछ एहम घो प्रवास होगी शुक्रवार को विदान सभा सची वाले ने इसकी अधिक पूचना जारी कर दी यह शीतकालीन सत्र के दौरान योगी अधितनात सरकार विस्टी वर्ष दो हज़र बाइस देश के पहला अनुपूरत बज़त पेश करेगी इस और इस संख्युत सत्र के दौ दौबार को केमिलेट बैठक में विदान मंडल का शीतकालीन सत्र आहूत करने के संसदी कारे विभार के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई थी तैए कि विदान मंडल का शीतकालीन सत्र पात दिसंबर से ही शुरू होगा शुक्रवार को इसकी अधिसूचना भी जारी कर दी गई है पिछला जो विदान मंडल का मौन्सूल सत्र था वो पांट दीवस यह था सौरव उनने से सितंबर तक संसदी कारे मंतरी सुरेश खन्ना से हमने बात कि उन्होंने बोला है कि विदान मंडल का यह सत्र तीन दिन से लेगा इसमें सरकार की और से मुख्य रूप से अनुपूरत बजट पेश किया जाएगा कुछ विदाई कारे भी होंगे योगी सरकार ने वर्तमान वित्य वर्ष के लिए लगभग 29 माई को इससे पहले जो बजट है वो पेश किया था लेकिन योगी सरकार की कोशिश यह है कि 2000 वबिस में होने वाले लोग सुधा को चु जो भी उनकी चालू योजिनाएं हैं और परियोजिनाओं हैं उनके लिए आवश्यक धनराशी का इंतिजाम किया जाए कुछ नई मदों के लिए भी यह धनराशी जो है वो दी जा सकती है सौरब धन्यवाद अमरीश इस तमाम जानकारी के लिए तो आपको बता दे कि उत्तरप्रदेश के अंदर पांच दिसंबर से विधानसवा सत्र शीत कालिन सत्र शुरू होने वाला है तीन दिवसिये सत्र रहेगा जैसा कि हमारे स्टेट हैड यूपी स्टेट हैड अमरीश ने बत झाला है